हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है UP Pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसमें फ्रेंड्स हम लोग हमारा जो अंतिम प्रहार सीरीज हमारी चल रही है उसको फ्रेंड्स एक कदम और आगे बढ़ाएंगे। तो जितने भी लोग हमारे साथ में यहाँ पर जुड़ चुके हैं उन सभी लोगों का स्वागत है। सभी को आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, ladies and gentleman, boys and girls, आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स आप लोगों ने जो डिमांड की थी कि सर करंट अफेयर के क्वेश्चंस भी साथ साथ में करवा देना, तो फ्रेंड्स मैं आज आप लोगों को करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को भी करवाऊंगा साथ साथ में आ, हमारे जीएस के क्वेश्चंस के साथ में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स, हम लोग ज्यादा समय ना लेते हुए। उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा फ्रेंड्स कि जहां जहां भी आप लोग इस सेशन को शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, जहां जहां पर मैं भी शेयर कर सकते हो, जल्दी जल्दी से शेयर कर देंगे फ्रेंड्स सेशन को आप लोग। जिन भी लोगों ने इस सेशन को लाइक कर दिया है उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसे ही फ्रेंड्स आप लोग सभी लोग जितने भी लोग अभी बचे हुए हैं वो भी लाइक कर सकते हैं, ताकि ऐसे ही हम लोग आगे में एनर्जेटिक सेशन जो है आज कंडक्ट कर सके। तो चलिए फ्रेंड्स पहले क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। पहला ही क्वेश्चन आप लोगों का करंट अफेयर का है और ये क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत प्रबल संभावना बनती है। वर्ष 2023 का एबेल पुरस्कार किस गणितज्ञ को प्रदान किया गया है, ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, एबल, आप कब एबल हो जाते हो, ठीक है। अगर आप लोगों ने मान लीजिए कि कॉफी पी तो आप बहुत ज्यादा एबल हो जाओगे, बहुत ज्यादा काबिल बन जाओगे। कॉफी पी पी के, कॉफी पीते हो एकदम एनर्जी लो होती है, कॉफी पीते हो एकदम से एनर्जेटिक हो जाते हो। तो इस बार का एबल पुरस्कार याद रख लेना है आप लोगों ने, just for the sake of the trick. आप लोग यहाँ पर में कैफे से कैफरेली याद रख सकते हो, ठीक है, लुई कैफरेली। एबल पुरस्कार जो है फ्रेंड्स ये मैथमेटिक्स के क्षेत्र में दिया जाता है, ये भी याद रख सकते हो आप लोग, मैथमेटिक्स के क्षेत्र के अंदर में ये दिया जाता है। ओके, नॉर्वे के राजा के द्वारा दिया जाता है, ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो उसको भी याद रख लेना आप लोगों ने। नॉर्वे देश जो है उसके राजा के द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है, एबल पुरस्कार, ठीक है। मैथ्स के क्षेत्र में, क्षेत्र में लुई कैफरेली को दिया गया है। सभी लोग लिख देंगे कमेंट बॉक्स में ताकि आप लोगों को याद हो जाए। लुई कैफरेली लिख दो, सभी लोग लिख दो, जैसी स्पेलिंग आती वैसी लिख दो ताकि आप लोगों को याद हो जाए, लुई कैफरेली, ठीक है। चलिए और भी फ्रेंड्स बहुत सारे क्वेश्चंस करंट अफेयर्स के भी मैं करवाऊंगा आप लोगों को, तो ऐसे ही आप लोग पूरा लास्ट तक अच्छे से देख लेना इसको, ठीक है। Provincial autonomy introduced in India by, provincial autonomy, Bharat में प्रांतीय स्वायत्तता। प्रांतीय स्वायत्तता का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स कि भाई हमारे भारत के अंदर में जो आप लोगों के अलग अलग प्रांत थे, ग्यारह प्रांत थे, यूनाइटेड प्रोविंसेस जिसको आज आप उत्तर प्रदेश बोलते हो, बिहार था, आसाम था, ठीक है, बंगाल था, उड़ीसा था, आसाम था आप लोगों का, यहाँ पर में मध्य प्रांत था या बॉम्बे प्रांत था, मद्रास था, सिंध प्रांत, मद्रास प्रांत, ठीक है। ऐसे जो है फ्रेंड्स आप लोगों के टोटल जो है ब्रिटिश बलूचिस्तान, ऐसे आपके जो ग्यारह प्रांत थे उनको स्वायत्तता, ऑटोनॉमी दी गई, उनको कुछ हद तक जो है स्वतंत्रता दी गई। तो ये दी गई थी फ्रेंड्स आप लोगों के 1935 के कानून के तहत। ये 2007 में, 2008 के अंदर में ऑलरेडी आ चुका है क्वेश्चन फ्रेंड्स, आगे में भी पूछे जाने की संभावना बनती है। जो लोग 1919 आंसर कर रहे हैं उन लोगों को बता दूं, 1919 के अंदर में डायआर्की, द्वैध शासन पद्धति लागू की गई थी प्रांतीय प्रांत में, प्रांतों के अंदर में, प्रांत के जो काम थे उनके अंदर में कुछ काम प्रांत का गवर्नर करेगा, कुछ काम जो है प्रांत की विधानसभा के द्वारा चुने गए कुछ लोग करेंगे। तो ऐसे दो लोग जो है दोहरी शासन व्यवस्था थी। लेकिन फ्रेंड्स 1935 में वो दोहरी शासन व्यवस्था खत्म कर दी गई प्रांत से, डायरकी को खत्म कर दिया गया, और दूसरा प्रांत को स्वायत्तता, थोड़ी थोड़ी ऑटोनॉमी दी गई, उनको अपने फैसले लेने का अधिकार दिया गया। तो आंसर आप लोगों को ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। वन्य जीव दिवस, वन्य जीव दिवस किस दिन मनाया जाता है? वन्य जीव दिवस, ये भी अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप लोगों का। वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है आप लोगों का? तो वन्य जीव दिवस जो है ये मनाया जाता है आप लोगों का 3 मार्च को, वन्य जीव दिवस। अच्छा, वन्य जीव संरक्षण, ठीक है, अधिनियम, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन डे कब आता है? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ठीक है, वन्य जीव, ठीक है, संरक्षण, संरक्षण अधिनियम आप लोगों का जो है वो कब पास हुआ था आप लोगों का अधिनियम? ये कब पास हुआ था? अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो 1972 में पास हुआ था, ये भी आप लोगों को याद रख लेना है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, वन्य जीव जो है यहाँ पर में दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वन्य जीव दिवस तो 3 मार्च को, लेकिन विश्व वन्य जीव संरक्षण अधिनियम भारत में कब आया था? तो 1972 में आया था। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। 1973 जो लोग आंसर कर रहे हैं उनको बता दूं मैं फ्रेंड्स कि वो टाइगर के लिए था आप लोगों का, प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था 1973 के अंदर में, ठीक है। तो 3 मार्च को आप लोग वन्य जीव दिवस मनाते हो और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अंदर में। एक और है आप लोगों का पॉल्यूशन, ठीक है, आप लोगों का इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम। अगर पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पूछा जाए तो कब क्या आंसर करोगे? वन्य जीव तो आपको पता चल गया, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में आया था। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, पर्यावरण, वन्य जीव की जगह पे पर्यावरण आ जाए तो आंसर होगा आप लोगों का 1986 के अंदर में आया था वो, ठीक है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अंदर में, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है। चलो गुड। Now friend next आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में। Who was the first Indian governor general of India? Bharat का पहला इंडियन गवर्नर जनरल कौन था? अरे दो ही तो थे यार गवर्नर जनरल, उसमें भी इंडियन वाला, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। देखिए यहाँ पर मैं फ्रेंड्स 1947 में जब हम आजाद हुए उसके बाद से लेकर ओके 1950 तक, मतलब 26 जनवरी 1950 तक भारत में दो गवर्नर जनरल रहे। एक थे लॉर्ड माउंट, ठीक है, माउंट बेटन, ठीक है, लॉर्ड माउंट बेटन, ठीक है, 1947 से 1948 तक थे ये, 1948 तक, और 1948 से लेकर 1950 तक थे आपके, ठीक है, सी राजगोपालाचारी, सी राजगोपाला गोपालाचारी, ठीक है, राजगोपालाचारी। तो ये जो है फ्रेंड्स पहले जो थे आपके वो थे लॉर्ड माउंटबेटन, ये तो अंग्रेज थे, भारतीय नहीं थे, भारतीय गवर्नर जनरल। ओके, 1948 से 1950 तक जो है वो थे सी राजगोपालाचारी। तो एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल थे सी राजगोपालाचारी, भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल या फिर आखिरी गवर, भारतीय गवर्नर जनरल या एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी थे। और भा, आजाद भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? आजाद भारत के पहले गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंटबेटन। कितने गवर्नर जनरल हुए आजाद भारत के अंदर में, ये आप लोग बताओ अब मुझे, ठीक है। स्वतंत्र भारत में कितने गवर्नर जनरल हुए हैं टोटल मिला के, भारतीय विदेशी जो भी मिला के करना है आप लोगों को वो बता दो आप लोग। ओके चलिए।
चलो वेरी गुड गुड़िया कुमारी। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में हाल ही में प्रकाशित वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2023 में। ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स जो है फ्रेंड्स वो उन देशों के लिए मतलब जो रैंकिंग दी जाती है जो सबसे ज्यादा क्षतिग्रस्त हो आतंकवाद से, ठीक है। तो ये आप लोगों को बताना है ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2023 इसमें भारत की रैंकिंग कितनी है, ठीक है। जितने मतलब बेसिकली ये होता है आप लोगों का कि कितना ज़्यादा प्रोन है वो अटैक के मामले में, ओके जी। तो भारत जो है फ्रेंड्स आप लोगों ने याद रखना है आ, आपका आ, जो जो आतंकवाद के आतंकवाद, देखो ये इसका ये मतलब नहीं है फ्रेंड्स, ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि भारत कितना कितना आतंकवादी आतंकवाद प्रोड्यूस कर रहा है, ये इसका बिल्कुल भी मतलब नहीं है, क्योंकि कई सारे लोग होते हैं जो ये मतलब निकाल लेते हैं कि आतंकवादी कितना प्रोड्यूस कर रहा है, नहीं, ये इसका बिल्कुल भी मतलब नहीं है फ्रेंड्स। इसका ये मतलब है आतंकवाद से हिट कितना है, और भारत जो है वो तेरहवें नंबर के ऊपर में आता है जितना कि आतंकवाद से हिट है, वो आतंकवाद से प्रभावित है। और आतंकवाद से सबसे ज़्यादा प्रभावित अगर कोई है, ठीक है, तो वो है अफगानिस्तान। वहाँ तो भाई पूरी की पूरी सरकार ही बन गई है आतंकवादियों की, तालिबान की, अफगानिस्तान, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। ओके, अफगानिस्तान सबसे ज़्यादा प्रभावित है, ये भी आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता था, तो प्लीज़ इसको थोड़ा सा आप लोग याद रखोगे, इंपॉर्टेंट है आप लोगों का, ठीक है। चलिए now friend next question की तरफ में आगे बढ़ते हैं। तो C is the correct answer. Bharat जो है वो तेरहवें नंबर पे आता है आतंकवादी जो है ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स, वैश्विक आतंकवाद जो आप लोगों का सर्वेक्षण है उसके अनुसार। भारत के संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा कहाँ से ली गई है? संविधान में समवर्ती सूची, कॉन्करेंट लिस्ट। देखिए फ्रेंड्स एक्चुअली हुआ क्या है कि हमारे भारत के अंदर में टोटल जो शेड्यूल है, टोटल टोटल शेड्यूल्स, ठीक है, शेड्यूल्स का मतलब होता है अनुसूचियां, तो टोटल बारह अनुसूचियां है, उसमें से आप लोगों की जो सातवें नंबर की जो अनुसूची है, सेवंथ नंबर का जो शेड्यूल है या सातवीं अनुसूची है, उसके अंदर में तीन कामों का बंटवारा किया गया है, संघ के काम या फिर केंद्र सरकार के काम, राज्य के काम, और कुछ काम ऐसे हैं जो समवर्ती, मतलब कि दोनों मिलकर करेंगे, ठीक है, समवर्ती है तो दोनों मिलकर करेंगे, तो दोनों मिलकर जो करेंगे काम उसको समवर्ती सूची में रखा गया है। और ये अवधारणा हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली थी, ये आप, आप लोग याद रख सकते हो, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ये अवधारणा ली गई है, समवर्ती सूची की अवधारणा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं, ठीक है। अलग अलग चीजें हैं, अलग अलग जो हम लोगों ने अलग अलग देशों से ली है, तो इसको भी याद रख सकते हो आप लोग। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन कितने सारे एग्जाम में आया है, आप लोग खुद भी देख सकते हो कितने सारे एग्जाम्स के अंदर में आया, इतना ज्यादा आया है कि आप लोग देखिए छोटा छोटा करके लिए उसको करना पड़ा है, इतने ज्यादा एग्जाम्स के अंदर में ये पूछा गया है आप लोगों का, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है व्यापार, और इसके अलावा संयुक्त बैठक जो ज्वाइंट सिटिंग होती है हमारी लोकसभा राज्यसभा की संयुक्त बैठक जो होती है, वो भी हम लोगों ने ऑस्ट्रेलिया से ही लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। आप लोगों का आपको बताना है भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध किससे है। मैंने अभी आपको बताया कि टोटल बारह अनुसूचियां है, बारह अनुसूचियां। अब फ्रेंड्स यहां पर मैं आप लोगों को एक चीज याद रखनी है कि टोटल तो आठ थी ओरिजिनल संविधान के अंदर में, ओरिजिनल ओरिजिनल में आठ थी, लेकिन फ्रेंड्स अब जो है बढ़कर प्रेजेंट के अंदर में बारह हो गई है, मतलब चार हम लोगों ने जो है वो और जोड़ी है। उसमें से जो दसवें नंबर की अनुसूची है, ठीक है, उसका संबंध किससे है? उसका संबंध जो है फ्रेंड्स एंटी डिफेक्शन से है। एंटी डिफेक्शन मतलब दल बदल प्रतिरोधी विधेयक या विधेय विधेयन आप लोग बोल सकते हो उसको, जिसका मतलब ये है कि अगर कोई एक पार्टी से ए बी सी डी नाम की पार्टी से आप जीत कर आए हो और आप जो है अब दूसरी पार्टी में शामिल होना चाहते हो तो आपको पहले इस्तीफा देना पड़ेगा। अगर आप दूसरी पार्टी में शामिल हो गए तो आपकी सदस्यता अपने आप चली जाएंगी। तो एंटी डिफेक्शन मतलब कि पहले क्या होता था, इससे पहले अठारह सौ पचासी से पहले यहाँ पर मैं बावनवें संविधान संशोधन से पहले कि जैसे चुनाव जीतते थे उनकी अंतरात्मा जाग जाती थी कि मेरी अंतरात्मा से एक आवाज़ आ रही है कि मेरे को एबीसीडी पार्टी से नहीं, ठीक है, एक्स वाई जेड पार्टी में होना चाहिए करके, और वो पाला बदल लेते थे और उस पार्टी की सरकार बनवा देते थे। उनकी अंतरात्मा जाग जाती थी क्योंकि घर पे एक सूटकेस भर के पहुंच जाता था उनके पास में। तो फ्रेंड्स इस चीज़ को रोकने के लिए यहाँ पर मैं जो है वो एंटी डिफेक्शन जो है वो लॉ लाया गया था eighteen eighty, nineteen eighty five में राजीव गांधी की सरकार के समय में। तो ये भी याद रखना है आप लोगों ने, बावनवें नंबर का संविधान संशोधन था ये, ठीक है, एटीन, नाइनटीन एटी फाइव के अंदर में। तो ये दो पॉइंट भी आप लोगों से पूछ सकते हैं, ये भी आप लोग याद रखोगे, ठीक है। पंचायती राज वाला तो आप लोगों का जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप लोगों ने, ये आप लोगों का जो है सेवेंटी थर्ड नंबर का जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था उससे रिलेटेड है, और ये आपकी ग्यारहवें नंबर की अनुसूची है, ग्यारहवें नंबर की अनुसूची। भूमि सुधार के लिए जो आप लोगों की नौवें नंबर की नाइन्थ वाली जो अनुसूची थी वो लाई गई थी पहले संविधान संशोधन के जरिए, ठीक है। चलो, भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? भारतीय प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है, पहली बात तो ये समझो आप लोग। ये मान लो हमारा भारत है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं जो ये नीचे वाला हिस्सा है ना, ये त्रिकोणाकार का, इसको भारतीय प्रायद्वीप कहा जाता है, इंडियन पेनिनसुला, या फिर जिसको दक्षिण भारत भी आप लोग बोलते हो। तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है फ्रेंड्स वो है अनाईमुड़ी, ठीक है, केरल के अंदर में है अनाईमुड़ी, भारत, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी। मैप के थ्रू भी आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूं मैं। यहाँ पर मैं आप लोग देखिए, ये यहाँ पर मैं अनाईमुड़ी जो है ये यहाँ आप लोग देख पा रहे हो, केरल के अंदर में है सबसे ऊंची चोटी पूरे दक्षिण भारत की। ओके, तो इंडियन पेनिनसुला बोलो या दक्षिण भारत बोलो, उसकी सबसे ऊंची चोटी अनाईमुड़ी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, डायरेक्टली एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, एक करंट अफेयर का क्वेश्चन है। मुलायम सिंह यादव जिनकी आ, कुछ समय पहले मृत्यु हो गई थी, तो जो है ये कौन सी पार्टी के थे सबसे पहले तो ये बता देना आप लोगों ने, आप लोगों को तो सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा इनको कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? हाल ही में इनको एक सम्मान दिया गया है, कौन सा? पद्मश्री से दिया गया है, पद्म भूषण दिया गया है, पद्म विभूषण दिया गया है, या भारत रत्न से सम्मानित किया गया है? जल्दी से बता दीजिए आप लोग सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं यहाँ पर मैं।
पद्मा अवार्ड्स 2023 अगर आप उसको देखोगे फ्रेंड्स तो मुलायम सिंह यादव का नाम आप लोगों को उसके अंदर में मिल जाएगा, ठीक है। पद्मा अवार्ड जो है 2023 के जो अनाउंस किए गए हैं उसके अंदर में, ठीक है। तो आपके छह लोग ऐसे हैं जिनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, उनमें से एक जो है पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, उनमें से एक जो है आपके मुलायम सिंह यादव भी है, ठीक है। पद्म भूषण से सम्मानित किए गए लोग नौ हैं और पद्म भूषण से छः। तो पद्म पद्म जो पुरस्कार है आप लोगों के, पद्म पुरस्कार, ठीक है, पद्म पुरस्कार, पद्म जो पद्म अवार्ड्स होते हैं आप लोगों के, उसको तीन कैटेगरी में आप बांट सकते हो। एक होता है विभूषण, पद्म विभूषण, वो पद्म अवार्ड्स में सबसे बड़ा है। दूसरे नंबर पे आता है फ्रेंड्स आप लोगों का पद्म भूषण, पद्म भूषण, पद्म भूषण, और एक होता है आप लोगों का पद्मश्री, ठीक है, पद्मश्री। तो पद्म विभूषण जो कि सबसे बड़ा पद्मा अवार्ड है, भारत रत्न के बाद में ये दूसरे नंबर का सबसे बड़ा भारत का अवार्ड है पद्म विभूषण, तो उससे सम्मानित किया गया है, ये आप लोगों को याद रखना है। ओके, तो आप लोग यहाँ पर मैं देख सकते हो फ्रेंड्स कि उनकी मृत्यु के उपरांत उनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है भारतीय राजनीति में उनके योगदान के लिए। ओके, चलिए इसके अलावा जो है फ्रेंड्स बालकृष्ण दोषी, जाकिर हुसैन, एस एम कृष्णा, दिलीप महालनोबिस, ठीक है, श्रीनिवास वर्धन, इनको भी सम्मानित किया गया। और छठवें नंबर के ऊपर में यहाँ पर मैं समाजवादी पार्टी के संस्थापक और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का फ्रेंड्स, आप लोगों को यहाँ पर मैं जोड़ियां मिलानी है। आप बताइए यहाँ पर मैं कौन सी जोड़ी किसके साथ में लगेंगी, जोड़ियां मिलाइए जल्दी जल्दी से आप सभी लोग, जोड़ियां मिलाते जाइए जल्दी जल्दी से, और लाइक एंड शेयर करते रहेंगे फ्रेंड्स। अगर आप चाहते हो कि ऐसे ही मैं आप लोगों को और भी पॉइंट्स बहुत सारे बता दूं तो जल्दी जल्दी से बताते जाएंगे, यहाँ पर मैं लाइक एंड शेयर करते रहेंगे आप सभी लोग। तो यहाँ पर मैं देखिए पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, केरल के अंदर में कौन सी वाली चोटी है आप लोगों की, तो केरल के अंदर में जो है फ्रेंड्स यहाँ पर में है आप लोगों की अनाईमुड़ी, ठीक है, अनाईमुड़ी केरल के अंदर में अभी आप लोगों को बताया मैंने। उसके बाद में फ्रेंड्स नागालैंड के अंदर में है माउंट सारामती, नागालैंड के अंदर में सारामती है। ओके, एक लड़का था राजू नाम का, वो नागा नागा घूम रहा था तो उसको साड़ी दे दिया अपन ने कि भाई तू साड़ी पहन ले यार, ठीक है, नागा नागा क्यों घूम रहा है। ओके, तो ऐसा याद रख लो आप लोग। उत्तराखंड की जो है ये है नंदा देवी, और तमिलनाडु की है डोडा बेट्टा, नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी डोडा बेट्टा, ठीक है। तो आप लोगों का एक ही जोड़ी जो है वो लगने वाली थी तीन के साथ में, और एक ही जोड़ी तीन के साथ में केवल एक ही जगह पे लगी हुई है, तो आप ऐसे भी लगा सकते थे फ्रेंड्स। कितने लोगों का सही आंसर हो गया यहाँ पर मैं आप लोगों का, ठीक है, I think सभी लोगों ने सही आंसर दिया होना चाहिए यहाँ पर में, क्योंकि एक ही पॉइंट से यहाँ पर में क्लियर हो गया था, एक ही जोड़ी तीन के साथ में लगाकर। और ये यूपी पीसीएस 2018 का क्वेश्चन है आप लोगों का, डायरेक्ट क्वेश्चन। बताओ नागालैंड की क्या है आप लोगों की, सभी लोग लिखेंगे जल्दी जल्दी बताओ नागालैंड की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, माउंट सारामती, ठीक है। उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, नंदा देवी, ठीक है, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व कहां पर में आप लोगों का, उत्तराखंड के अंदर में है, ठीक है। तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेट्टा, डोडा बेट्टा नीलगिरी पर्वत श्रृंखला जो है आप लोगों का, नीलगिरी पर्वत श्रृंखला, उसकी सबसे ऊंची चोटी भी है वो तमिलनाडु के अंदर में। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सिंपल, ठीक है। उस पहली महिला का नाम बताइए रायबरेली उत्तर प्रदेश में जिनके नाम पर एक स्टेडियम बनाया गया है। रायबरेली के अंदर में देखिए फ्रेंड्स करंट अफेयर का क्वेश्चन है आप लोगों का, उनके नाम के ऊपर में एक स्टेडियम बनाया गया अभी, तो ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों का। उस महिला का नाम बताइए जिसके नाम के ऊपर में स्टेडियम बनाया गया अभी। वेरी गुड, देखिए आप लोगों के आंसर्स भी आ गए, मैं आप लोगों को उसकी इमेज भी दिखा देता हूँ फ्रेंड्स यहाँ पर मैं, ठीक है। एक हॉकी टर्फ उनके नाम पर बनाया गया है, रानीज रानीज गर्ल्स हॉकी टर्फ उनके नाम से, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा यहाँ पर मैं, ये देख सकते हो आप लोग। तो रानी रामपाल जो हमारे भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान है, ठीक है, तो उनके नाम के ऊपर में यहाँ पर मैं फ्रेंड्स ये बनाया गया है, ये याद रखना है आप लोगों ने। ओके, रानी गर्ल्स हॉकी टर्फ इसका नाम कर दिया गया है। एमसीएफ रायबरेली उसका नाम था पहले, अब एमसीएफ जो है उससे उसका नाम बदल के यहाँ पर मैं कर दिया गया है Rani's girl hockey turf, Rani Rampal के नाम पर। तो ये डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों का, रानी रामपाल। ओके, हॉकी का स्टेडियम बनाया गया, इनके नाम पर कर दिया गया हॉकी के स्टेडियम का नाम रानी रामपाल के नाम पे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। रुद्रप्रयाग में किस सहायक नदी का संगम अलकनंदा नदी से होता है? रुद्रप्रयाग में आप लोगों ने पंचप्रयाग का नाम सुना होगा फ्रेंड्स, पंचप्रयाग उत्तराखंड के अंदर में पंचप्रयाग है, और पंचप्रयाग के अंदर में जो है एक नदी बहुत ज्यादा कॉमन है, ठीक है, एक नदी है वो है अलकनंदा नदी। अलकनंदा नदी के अंदर में अलग अलग नदियां आती है और उसमें मिलकर अलग अलग जगहों के ऊपर में नदी को और ज़्यादा विस्तृत करती जाती है, ठीक है। उसी में से फ्रेंड्स एक नदी है, एक जगह है, एक जगह है जहां पर में रुद्रप्रयाग है, ठीक है, रुद्रप्रयाग, इस जगह को बोलते हैं रुद्रप्रयाग, ये वाली जगह को रुद्रप्रयाग। तो ये कौन सी नदी है जो रुद्रप्रयाग में आकर गंगा नदी से मिलती है? तो इसको कहा जाता है फ्रेंड्स, ये अलकनंदा यहाँ से आ रही है, यहाँ से आती है मंदाकिनी, मंदाकिनी, ठीक है, मंदाकिनी नदी जो है फ्रेंड्स ये आती है आप लोगों की। तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मंदाकिनी नदी, ठीक है। तो कितने लोगों ने आंसर यहाँ पर मैं सही लगाया था देख लेते हैं अपन। तो यहाँ पर मैं देखिए फ्रेंड्स अलकनंदा नदी जो है ये आ रही है, इसके अंदर में काफी सारी नदियां आकर मिलती है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले धौली गंगा जहाँ आकर उसने उससे मिलती है उस जगह को बोला जाता है विष्णु प्रयाग। क्या बोला जाता है? विष्णु प्रयाग, जहां पर मैं धौली गंगा मिलती है उससे। जहां पर मैं नंदाकिनी नदी मिलती है उसको बोला जाता है नंद प्रयाग। पिंडार नदी जहां पर मैं मिलती है उसको बोला जाता है कर्ण प्रयाग। और जहां पर मैं मंदाकिनी नदी आकर मिलती है उसको बोला जाता है रुद्रप्रयाग, उस जगह को। और फाइनली फ्रेंड्स इस अलकनंदा नदी में, ठीक है, भागीरथी नदी आकर मिल जाती है, और इन दोनों के संगम से जो नदी बनती है आप लोगों की उसको आप लोग बोलते हो गंगा नदी, ठीक है। तो अलकनंदा और भागीरथी नदी के संगम से ही फिर गंगा नदी बनती है, गंगा नदी की धारा बनती है आप लोगों की। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग देखोगे फ्रेंड्स इन सभी के अंदर में एक नाम कॉमन है, सारे के सारे पंच प्रयाग में एक नाम कॉमन है, और वो कौन सा नाम है? अलकनंदा। तो कभी भी अगर मान लो मैं पूछूं आप लोगों से कि बताइए कि कर्ण प्रयाग में कौन सी दो नदियां मिलती है? अगर मैं आप लोगों से पूछूं तो आप लोगों का एक आंसर तो पक्का होना चाहिए कि सर एक तो पता है अलकनंदा होंगी करके पंचप्रयाग के अंदर में। कर्ण प्रयाग बोला मैंने आप लोगों को क्योंकि पांचों के अंदर में एक अलकनंदा कॉमन है, ठीक है, अलकनंदा कॉमन है, ये आप लोगों को याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों का, ठीक है। चलिए जल्दी जल्दी से फ्रेंड जितने लोग देख रहे हैं जल्दी जल्दी से लाइक करते रहेंगे और UP Pariksha चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए जल्दी जल्दी से, ताकि ऐसे ही फ्रेंड्स और भी बहुत सारे पॉइंट्स मैं आप लोगों को बता सकूं। ओके चलिए, तो ये पूछने की बहुत प्रबल संभावना है आप लोगों की पंचप्रयाग, क्योंकि पंचप्रयाग में काफी काफी बार बच्चे जो है कंफ्यूज हो जाते हैं। पिंडार और अलकनंदा नदी, वेरी गुड, ठीक है। निम्नलिखित में से किस देश में भारत ने अपने नागरिकों को बचाने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू किया था? Very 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 important point, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप लोगों का। In which of the following countries India has launch operation Kaveri to rescue its citizen? Ukraine में, सूडान में, वेनेजुएला में, पेरू में, कहां पर मैं ऑपरेशन कावेरी शुरू किया है? तो ऑपरेशन कावेरी जो है फ्रेंड्स सूडान नाम का जो देश है अफ्रीका का, वहां पर मैं शुरू किया है, ठीक है, ऑपरेशन कावेरी। ऑपरेशन गंगा जो शुरू किया था फ्रेंड्स वो शुरू किया था यूक्रेन के अंदर में, और ऑपरेशन कावेरी जो शुरू किया है वो सूडान के अंदर में, ताकि हमारे भारतीय लोग जो फंसे हुए सूडान के अंदर में उन लोगों को निकाला जा सके। तो आंसर इसको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है आप लोगों ने। ओके, ऑपरेशन कावेरी शुरू किया गया है आप लोगों का सूडान में लोगों को बचाने के लिए। ऑपरेशन गंगा जो है फ्रेंड्स वो शुरू किया गया था यूक्रेन के अंदर में, जब यूक्रेन और रशिया का जो वॉर शुरू हुआ था तो भारतीय लोगों को निकालने के लिए। अभी हाल ही में म्यांमार के अंदर में जो है एक तूफान आया था, ठीक है, उसका नाम था मोचा, ठीक है, तो मोचा मोचा नाम का एक तूफान आया था। तो इस तूफान के अंदर में म्यांमार के काफी सारे लोग जो है वो हताहत हुए, बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा। तो हम लोगों ने क्या किया फ्रेंड्स, एक मानवतावादी मदद वहां पर में भेजी थी। उस ऑपरेशन को, उस मदद को हमने नाम दिया था ऑपरेशन करुणा, क्योंकि हमने करुणा वर्ष जो है थोड़ा सा जो है आप मान सकते हो कि हमारा एक यहाँ पर में हमें कंपैशन आया उन लोगों के प्रति, तो हम लोगों ने ऑपरेशन करुणा चलाया मोचा साइक्लोन के अंदर में जो म्यांमार के अंदर में लोग प्रभावित हुए उन लोगों की मदद करने के लिए, ठीक है। तो ये तीनों के तीनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना आप सभी लोग। उसके बाद में फ्रेंड्स नेटो जो है आप लोगों को, आपको बताना है इसका इकतीसवें नंबर का सदस्य कौन बना है, नेटो। चलिए बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, आप लोगों के देखिए यहाँ पर मैं कंटिन्यूअसली आंसर्स आने स्टार्ट हो चुके हैं आप लोगों के। अगर मैं आप लोगों से पूछूं फ्रेंड्स यहाँ पर मैं कि ये जो नेटो है, ठीक है, NATO North Atlantic Treaty Organization, इसकी स्थापना कौन से वर्ष में हुई थी? तो इसकी जो स्थापना है फ्रेंड्स, स्थापना ये भी याद रखना है आप लोगों ने, इसकी स्थापना हुई थी आप लोगों की 1949 के अंदर में। इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पर में मिलेगा आप लोगों को? तो इसका हेडक्वार्टर्स जो है वो मिलेगा ब्रसेल्स के अंदर में, ब्रसेल्स बेल्जियम के अंदर में, ठीक है, बेल्जियम, बेल्जियम के अंदर में है इसका हेडक्वार्टर, ब्रसेल्स बेल्जियम में। और इसमें अब 31 मेंबर हो चुके हैं टोटल, 31 मेंबर। तो यहाँ पर में जो है फ्रेंड्स फिनलैंड जो है इसका 31वें नंबर का देश बन गया है, ये आप लोगों से पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। 31वें नंबर का देश बन गया है फिनलैंड, ये भी याद रखना है आप लोगों ने, फिनलैंड। इसकी राजधानी, इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पर में है? इसका हेडक्वार्टर्स जो है फ्रेंड्स आप लोगों का है ब्रसेल्स, बेल्जियम में। बेल्जियम की राजधानी है ब्रसेल्स। वैसे फिनलैंड की भी बता सकते थे आप लोग, फिनलैंड की भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। हेलसिंकी नाम है, हेलसिंकी, ठीक है, हेलसिंकी, हेलसिंकी इसकी राजधानी है, हेलसिंकी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स यहाँ पर मैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोग देख सकते हो 1949 से कैसे कैसे जो है धीरे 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 इसके अंदर में जो है वो मेंबर्स जुड़ते गए और ये अभी हाल ही में जो है फिनलैंड नाम का जो देश है वो इकतीसवें नंबर का इसका सदस्य बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग। आपको बताना है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस हर साल कौन से दिन मनाया जाता है? राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस, नेशनल टेक्नोलॉजी डे। तो नेशनल टेक्नोलॉजी डे जो है ये मनाया जाता है आप लोगों का फ्रेंड्स आपका, ठीक है, तेरह जुलाई को, ग्यारह मई को, बारह अगस्त को या पंद्रह सितंबर को। और मनाते भी क्यों है ये भी बता दीजिए आप लोग सभी लोग। आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस जो है वो हर साल मनाते हैं ग्यारह मई को, क्योंकि इसी दिन हम लोगों ने पोखरण दो नाम का जो आपका आ, एक एटॉमिक बॉम्ब का हमारा जो प्रक्ष जो एक हम लोगों ने टेस्टिंग की थी, एटॉमिक बॉम्ब की टेस्टिंग जो की थी, परीक्षण किया था, एटॉमिक परीक्षण, ठीक है, वो सफलतापूर्वक हम लोगों ने इस दिन किया था 1998 के अंदर में, ठीक है। इसी वजह से जो है फ्रेंड्स 11 मई को हर साल हम लोग नेशनल टेक्नोलॉजी डे या फिर राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में मनाते हैं, ये भी आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है। चलिए 12 अगस्त को जो है फ्रेंड्स अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस आता है, international youth day, international youth day, youth day. अच्छा, नेशनल यूथ डे कब आता है बता सकते हो क्या? राष्ट्रीय युवा दिवस कब आता है? 12 अगस्त को अगर मान लीजिए कि इंटरनेशनल यूथ डे आता है तो भारतीय भारतीय युवा दिवस कब आता है आपका, ये आप लोग मुझे बता देंगे कमेंट करके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स हमारे। आपको बताना है मई 2023 में निम्न में से किस राज्य सरकार ने एक ऑनलाइन ग्रामीण शिक्षा कार्यक्रम पहल शुरू की है, ठीक है। पहल नाम से एक जो है ग्रामीण शिक्षा कार्यक्रम शुरू किया गया है, ये बताना है आप लोगों ने, ठीक है। ग्रामीण शिक्षा, ताकि ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर में शिक्षा का प्रचार प्रसार किया जा सके, ठीक है, वेरी गुड। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं उत्तर प्रदेश की सरकार ने इसको स्टार्ट किया है। आपको बता दूं ये किया गया है with the help of with the help of IIT Kanpur. ये भी क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों का, आईआईटी कानपुर की मदद से इसको स्टार्ट किया गया है। इससे क्या होगा फ्रेंड्स कि जो ग्रामीण क्षेत्र के जो युवा है उनको साइंस और मैथमेटिक्स से रिलेटेड जो लेटेस्ट जानकारी है वो अवेलेबल करवाई जा सकेंगी। साइंस और मैथ्स से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ग्रामीण जो क्षेत्र के विद्यार्थी है उन लोगों को अवेलेबल करवा के दी जा सकेंगी ऑनलाइन तरीके से। तो ऑनलाइन ग्रामीण शिक्षा कार्यक्रम है एक पहल, ये भी याद रखना है आप लोगों ने। आईआईटी कानपुर की मदद से इसको स्टार्ट किया गया है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा देश एशियाई फुटबॉल कप 2027 की मेजबानी करेगा? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है फ्रेंड्स कि एशियाई फुटबॉल गेम 2027 की मेजबानी कौन करेगा, ठीक है। एक्चुअल में हुआ क्या था फ्रेंड्स कि इंडिया ने अपनी बिड लगाई थी कि भाई हमारे यहाँ पर में होना चाहिए करके एशियाई फुटबॉल कप 2027, लेकिन भारत ने अपनी दावेदारी वापस ले ली और भारत की दावेदारी वापस लेते ही ये किसको मिल गया आप लोगों का, ये मिल गया सऊदी अरेबिया को, ठीक है, सऊदी अरेबिया को मिल गया। तो ये आप लोगों को याद रखना है, सऊदी अरेबिया इसको होस्ट करेगा। इंडिया ने अपनी अपनी जो दावेदारी थी उसको विड्रॉ कर लिया था, ये भी याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। इंडिया ने विड्रॉ विड्रॉ कर लिया, सऊदी अरेबिया को इसकी दावेदारी मिल गई, सऊदी अरब। तो ये याद रखना फ्रेंड्स कि 2027 का एशियन फुटबॉल कप 2027 ये सऊदी अरब जो है इसको होस्ट करने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं हमारे आप लोगों को बताना है कि हाल ही में निम्नलिखित में से किस शहर में सब में पहले इंटीग्रेटिव मेडिसिन सेंटर का उद्घाटन किया गया? इंटीग्रेटिव मेडिसिन सेंटर, ठीक है, ये भी बता दीजिए आप सभी लोग जल्दी जल्दी से। जी, इंटीग्रेटिव मेडिसिन सेंटर जो है फ्रेंड्स इसका उद्घाटन किया ही इसलिए गया है ताकि भारत भारत का जो मेडिसिन का नॉलेज है, इंडिया का जो नॉलेज है मेडिसिन का, उसको भी इस्तेमाल किया जा सके मेडिसिन बनाने के लिए, जो भारतीय ज्ञान है उसका इस्तेमाल किया जा सके। और दिल्ली के अंदर में इसको उद्घाटन किया गया है। यहाँ पर में सफदरगंज, सफदरजंग एक हॉस्पिटल है, सफदरजंग हॉस्पिटल दिल्ली का, वहाँ पर में इसको, इसको इनॉग्रेट किया गया था दिल्ली के अंदर में। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, सफदरजंग हॉस्पिटल दिल्ली के अंदर में इसको किया गया था आप लोगों का। इसका मुख्य उद्देश्य है यहाँ पर में कि भाई भारतीय जो पारंपरिक ज्ञान है औषधि के क्षेत्र में उसको बढ़ावा दिया जा सके, उसका भी इस्तेमाल कर सके हम लोग हमारे मेडिसिन के क्षेत्र के अंदर में। Now friends, अब जो क्वेश्चन करा रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको सुपर डुपर इंपॉर्टेंट मार्क करो आप सभी लोग, ठीक है। बार्ड नाम का, ठीक है, एक एआई चैटबॉट है, एआई चैटबॉट ये कौन सी कंपनी ने लॉन्च किया है? अभी आप लोगों को पता है फ्रेंड्स, ओपन एआई जो है उसने चैट जीपीटी नाम से, ओपन एआई नाम की जो कंपनी है उसने चैट जीपीटी नाम से एक वेबसाइट निकाली थी, एक सॉफ्टवेयर निकाला है उन लोगों ने, एंड्रॉइड के अंदर में भी आ चुका है वो तो आपका, ठीक है। तो वो ओपन एआई नाम की कंपनी है, माइक्रोसॉफ्ट ने उसको खरीद लिया है। लेकिन फ्रेंड्स बार्ड नाम का जो एआई है, एआई चैटबॉट है, ये किसने निकाला है? तो ये गूगल ने निकाला है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, इसको याद रखना आप लोग, गूगल ने निकाला है इसको, ठीक है। एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं ये आप देख सकते हो बार्ड नाम का, और ये बहुत जल्दी जो है फ्रेंड्स आप लोगों का हो सकता है कि आप लोगों के भी हाथ में आ जाए, क्योंकि गूगल जो है इसकी टेस्टिंग गूगल ने शुरू कर दी है।
इस वर्ष की गणतंत्र दिवस परेड में निम्न में से किस राज्य की झांकी को शीर्ष पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का, आपको बताना है कि इस वर्ष की गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी को शीर्ष पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, कौन सा राज्य है जिसने टॉप किया है इसमें, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का बन सकता है फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं ये याद रखना है आप लोगों ने, उत्तराखंड की जो झांकी है उसने टॉप किया है इसके अंदर में, ये आप देख सकते हो उत्तराखंड की झांकी यहाँ पर में। और उत्तराखंड की जो झांकी, झांकी थी उसका नाम था मानस खंड, ठीक है, मानस खंड। तो उत-, किस, किस झांकी ने प्रथम स्थान, अ, किया है, हासिल किया है? आपको पता है हर साल 26 जनवरी को, 26 जनवरी को अलग-अलग राज्य जो है अपनी झांकी निकालते हैं। वो आप लोगों ने अगर परेड देखी हो, ठीक है, तो वो निकालते हुए आते हैं अलग-अलग राज्य जो है अपनी, ठीक है। तो उत्तराखंड की जो झांकी थी मानस खंड, इसको प्रथम स्थान दिया गया है। सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र की आई थी साढ़े तीन शक्तिपीठ एवं नारी शक्ति, ये उसका थीम था। तीसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश का था अयोध्या, अयोध्या दीपोत्सव, ठीक है। अ, इसके अलावा जो है फ्रेंड्स सर्वश्रेष्ठ झांकी अगर किसी विभाग को मिली है, विभाग को मतलब कि जैसे राज्य अपनी अपनी झांकी निकालते हैं ना, वैसे वैसे ही मंत्रालय और जो विभाग होते हैं वो भी निकालते हैं अपनी, ओके। तो यहाँ जनजातीय कार्य मंत्रालय के अंदर में जो एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय है ई एम आर एस, उसकी वैकेंसी भी आई हुई है आप लोगों की, तो उसकी जो झांकी है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप लोगों ने, उसको सर्वश्रेष्ठ झांकी दी गई है मंत्रालय या विभाग के अंदर में। तो ई एम आर एस, ठीक है, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय, ठीक है, E M R S Eklavya model, ठीक है, रेसिडेंशियल स्कूल्स इंग्लिश में जिसका मतलब होता है, उसको मिला है यहाँ पर मैं सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार। नेक्स्ट फ्रेंड्स आप लोगों का which force has been adjudged as the best marching contingent contingent among three services at the years, at this years Republic Day parade. Basically यहाँ पर मैं बोला गया है कि कौन सी वाली हमारी जो सशक्त बल है, अलग-अलग जो हमारी सशक्त बल है उनमें से कौन सा वाला एक, एक हमारी जो है रेजिमेंट है या राइफल है उसको मिला है सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल का, अ, यहाँ पर में कि उसकी झांकी को मिला है बेसिकली, ठीक है। तो नम-, number 8 squadron IAF, Rajputana rifle, Gorkha regiment, Punjab regiment, किसको मिला है बताइए जल्दी जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। चलिए बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, आप लोगों के देखिए यहाँ पर मैं कंटिन्यूअसली आंसर्स आ रहे हैं यहाँ पर मैं, ठीक है। अ, अगर हम लोग यहाँ पर मैं इस, अ, पर्टिकुलर जो है यहाँ पर मैं इसकी बात करें, ठीक है, इसके अंदर में तो पंजाब रेजिमेंट जो है उसको ये अवार्ड मिला है, ये आप लोगों को याद रखना है। आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। पंजाब रेजिम-, रेजिमेंट जो है यहाँ पर में इसको मिला है, तो पंजाब रेजिमेंट इसको याद रख सकते हो आप लोग। और, अ, अगर हम लोग बात करें ऑक्सिलरी फोर्सेस की, देखो ये है आप लोगों का कंटिंजेंट, तीन सर्विसेज, तीनों जो थल सेना, जल सेना और वायु सेना है, उनमें से अगर हम ऑक्सिलरी फोर्सेस की बात करें, जो ऑक्सिलरी फोर्सेस या जो हमारी रिजर्व फोर्सेस है उनके अंदर में, तो सीआरपीएफ को मिला है यहाँ पर में, सीआरपीएफ को। अगर हम जो हमारी केंद्र सरकार के अंदर में जो केंद्रीय केंद्र सरकार की जो बल होता है उसके अंदर में बात करेंगे तो, ठीक है। और अगर हमारी सेनाओं में से बात करें तो सेनाओं में से जो हमारी थल सेना की पंजाब रेजिमेंट है उसको मिला है सबसे बेस्ट वाला award. Who was invited as the chief guest for Republic Day of India in nine, uh, 2023? तो रिपब्लिक डे परेड के अंदर में 2023 में किसको आमंत्रित किया गया था? अब्दुल फतेह अल सीसी, ठीक है, एडली मंसूर, मोहम्मद मोसी, होस्नी मुबारक। तो भाई होस्नी मुबारक का अब तो उनका देहांत हो चुका है कब से। तो अब्दुल फतेह अल सीसी जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है इजिप्ट, ठीक है, इजिप्ट के अभी राष्ट्रपति है। और होस्नी मुबारक एक समय में तानाशाह हुआ करते थे, ठीक है, इजिप्ट के। तो अब्दुल फतेह अल सीसी जो है फ्रेंड्स ये याद रखना इजिप्ट के प्रेसिडेंट है और इनको आमंत्रित किया गया था इस बार। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों का बन सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये आप देख सकते हो यहाँ पर मैं एक image, Abdel Fattah al Sisi Egypt के राष्ट्रपति है जिनको आमंत्रित किया गया था। हाल ही में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम समाचारों में था, ये कौन से वर्ष पारित हुआ था, ठीक है। मनरेगा का नाम आप लोगों ने फ्रेंड्स कभी ना कभी जरूर सुना होगा कि मनरेगा जो है आ, ये क्या करता है, लोगों को जो है फ्रेंड्स कम से कम 100 दिन की जो है प्रत्येक परिवार को 100 दिन की जो है गारंटी देता है रोजगार की, कि हर परिवार को कम से कम 100 दिन का रोजगार जरूर दिया जाएगा। तो ये कब जो है आप लोगों का लागू हुआ था? तो मनमोहन सिंह जी की जो सरकार थी फ्रेंड्स उसके समय में ये लागू किया था सितंबर 2005 के अंदर में, ठीक है। तो ये आप लोग याद रख सकते हो सितंबर 2005, सितंबर 2005 के अंदर में। अगर आप लोगों को याद रखना है तो आप इसको भी याद रख सकते हो, 7 सितंबर था वो, 7 सितंबर 2005 को इसको लागू किया गया था, ठीक है। तो मनमोहन सिंह जी की सरकार के समय में 7 सितंबर 2005 को मनरेगा, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना को लागू किया गया था आप लोगों का, ठीक है। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, 7 सितंबर 2005 को। Next friends, Indus water treaty जो है वो न्यूज़ में थी हाल ही में। भारत और पाकिस्तान के बीच में एक नेगोशिएशन है जिसके तहत आ, जो इंडस वाटर है, सिंधु नदी, ठीक है, और उसकी जो सहायक नदियां है आप लोगों की, ठीक है, सिंधु नदी और उसकी जो सहायक नदियां है बेसिकली उसके पानी का बंटवारा किया गया है, ठीक है। तो सिंधु जल संधि जो के भारत और पाकिस्तान के बीच में सिंधु और उसकी सहायक नदियों के बीच में पानी का बंटवारा करती है, जिसकी गारंटी विश्व बैंक ने ली है, विश्व बैंक ने इसकी गारंटी ली है, गारंटर है इसका, इस जल संधि का। ये कब साइन हुई थी? तो ये 1960 में साइन हुई थी, ये याद रखना है आप लोगों ने। ये भी क्वेश्चन बन सकता है, रिवर्स इंजीनियरिंग करके ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछ सकते हैं कि भाई लोग बताइए यहाँ पर मैं कि आ, आप लोगों की इंडस वाटर ट्रीटी जो है वो कब साइन हुई थी आप लोगों की, ठीक है। तो ये भी आप लोग थोड़ा सा याद रख लेना इसको। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पर मैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, देखिए ये इंडस वाटर ट्रीटी आप लोगों की आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स, इसमें से सिंधु नदी, ठीक है, झीलम नदी और चेनाब नदी, सिंधु, झीलम और चेनाब, ये जो तीन नदियां है, ऊपर की तीन नदियां है, ये आप लोग देख रहे हो, ये पाकिस्तान लेगा पानी इसका। रावी, बियास और सतलज जो तीन नदियां है, ये तीन नीचे वाली नदियां, इसका पानी भारत के पास में है, ठीक है, ये याद रखना। ईस्टर्न रिवर, वेस्टर्न रिवर्स जो है आप लोगों की झीनम, झीलम, चेनाब और इंडस, ये तीन ऊपर की नदियां है, इनका पानी पाकिस्तान को दिया जाएगा और बाकी की जो तीन नदियां है उसका पानी जो है भारत लेगा, भारत यूज करेगा, पूरा भारत का अधिकार रहेगा। ऐसा नहीं कि भारत इसका पानी इस्तेमाल नहीं कर सकता, सिंचाई वगैरह के लिए, बिजली उत्पादन के लिए कर सकता है, लेकिन बड़े बड़े डैम बनाकर उसको रोक नहीं सकता, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, बस इतनी सी बात है उसमें। हाल ही में मध्य प्रदेश की मुस्कान किरार को किस खेल हेतु आगामी एशियाई खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व के लिए चुना गया है? ठीक है, तो मुस्कान किरार जो है मध्य प्रदेश की ही एशियाई खेलों के लिए प्रतिनिधित्व करने के लिए इनको चुना गया था। तो ये बताइए आप लोग यहाँ पर मैं किस खेल के लिए इनको चुना गया था, कौन से खेल से रिलेटेड है ये? तो मुस्कान किरार जो है फ्रेंड्स ये मध्य प्रदेश की है, आर्चरी मतलब जो तीरंदाजी है उससे रिलेटेड है, और उन्होंने एशियाई खेलों के अंदर में क्या किया था, भारत भारत का प्रतिनिधित्व किया था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। The flat plains along the sub Himalayan region in North India are called, उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? एक्चुअल में फ्रेंड्स देखिए ये यहाँ पर में हमारा भारत है मान लीजिए, ठीक है, यहाँ पर में हिमालय का पूरा का पूरा क्षेत्र है, ठीक है, हिमालय की सबसे नीचे वाली जो श्रेणी है उसको शिवालिक कहा जाता है आपका, और शिवालिक के जस्ट नीचे में, ठीक है, यही बोला है ना, उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदानी इलाके को, यहाँ पर में जो मैदानी इलाका है आप लोगों का उसको क्या कहा जाता है, ठीक है, तराई कहा जाता है, दून कहा जाता है, खादर कहा जाता है या भाबर कहा जाता है, ठीक है। खादर और भाभर ये क्या चीज़ है? खादर जो है फ्रेंड्स आप लोगों की तो एक मिट्टी का प्रकार है, ठीक है, भाभर बोला जाता है या तराई बोला जाता है, ठीक है, तो ये आप लोगों को समझना पड़ेगा। एक मैप के थ्रू, एक इमेज के थ्रू दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। यहाँ पर मैं आप लोग देखिए फ्रेंड्स ये हिमालय है, हिमालय से जस्ट नीचे में अगर आप आओगे यहाँ पथरीली भूमि है आप लोगों की, ठीक है, पथरीली भूमि, तो ये जो पथरीली भूमि है आपकी, ठीक है, ये पथरीली भूमि, इसको आप लोग कहते हो फ्रेंड्स भाबर, ठीक है, पथरीली भूमि को आप लोग। उसके बाद में अगर मैं बात करूं आप लोगों से फ्रेंड्स, ठीक है, भाभर कहते हो। उसके बाद में अगर आप लोगों की बारी आती है तो यहाँ पर मैं दलदली भूमि आती है आप लोगों की, दलदली भूमि, उसको तराई कहा जाता है। और फिर बाद में यहाँ पर मैं एलुवियल सॉइल का प्लेन है आप लोगों का, जलोढ़ मिट्टी का इलाका। जलोढ़ मिट्टी में भी जो पुरानी वाली जलोढ़ मिट्टी है उसको भंगार कहा जाता है और खादर कहा जाता है नई वाली जलोढ़ मिट्टी को, ठीक है। तो जैसे ही हिमालय के समतल में आप लोगों से पूछा जा रहा है तो भाभर होगा आप लोगों का, भाभर जो है पथरीली भूमि का एक प्रदेश है आपका, और उसके बाद में फिर तराई वाला क्षेत्र है, दलदली भूमि वाला क्षेत्र। तो समतल फैला हुआ मैदान कौन सा है? भाबर है, बिल्कुल जस्ट उसके नीचे में आओगे तो भाभर मिलेगा ना आप लोगों को, ठीक है, पथरीली भूमि का मैदान है ये, तो भाभर आप लोगों का आंसर हो जाएगा, answer is option number D, ठीक है, ऐसे आप लोग इसको याद रख सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, आप लोगों को बताना है कि एशिया की सबसे लंबी नदी का नाम क्या है? येनिसी नदी, अमेजॉन नदी, नाइल नदी या यांगसे रिवर। अमेजॉन नदी जो है फ्रेंड्स ये दक्षिणी अफ्रीका में है, साउथ अमे-, दक्षिण अमेरिका में, साउथ अमेरिका में, साउथ अमेरिका।
ये याद रखना था आप लोगों ने। नाइल रिवर जो है ये अफ्रीका के अंदर में है, ठीक है, दुनिया की सबसे लंबी नदी। और जो है यहाँ पर मैं अगर ये दो बच गई है तो इनमें से जो है फ्रेंड्स ये दोनों नदी आपकी चाइना में है। और यांगसे रिवर जो है ये याद रखना है आप लोगों ने, एशिया की सबसे लंबी नदी है यांगसे रिवर। ओके, तो एशिया की सबसे लंबी नदी चाइना के अंदर में यांगसे रिवर है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। ओके, चलिए तो नेक्स्ट जो है क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं friends. Where is Great Barrier Reef located? Great Barrier Reef आप लोगों का कहाँ पर में लोकेटेड है? ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है, ये नाम ही है ग्रेट बैरियर रीफ। कोरल जो रीफ है उनसे बना हुआ है यहाँ पर में, कोरल जो होते हैं ना आप लोगों के, ठीक है, आ, समुद्र में रहने वाले छोटे छोटे से जीव है जो जब मर जाते हैं एक के ऊपर एक आके जमा होते जाते हैं, उन्हीं के वजह से जो है पूरा का पूरा को एक रीफ बन जाता है आप लोगों का, ठीक है, एक पहाड़ टाइप का बन जाता है। तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर में है फ्रेंड्स, ये आप लोग देख सकते हो, ये ऑस्ट्रेलिया का नक्शा है और ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी किनारे के अंदर में यहाँ पर मैं आप देख सकते हो पूरी की पूरी पहाड़ों की श्रृंखला, ये कोरल रीफ से बनी हुई है, कोरल रीफ, ठीक है। तो ग्रेट बैरियर रीफ कहा जाता है इसको, ऑस्ट्रेलिया के अंदर में है ये ग्रेट बैरियर रीफ, प्रवाल भित्तियों भित्तों भित्तियों से बनी हुई शैल आप लोगों की है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। आप लोगों को बताना है प्रार्थना समाज, ब्राह्मो समाज, आर्य समाज, रामकृष्ण मिशन, आपको जोड़ियां मिलानी है और ऑप्शंस यहाँ पर मैं दिए गए हैं आप लोगों के, तो बताते जाइए यहाँ पर मैं इसका आंसर क्या होगा। जी। तो अगर मैं पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन की बात करूँ फ्रेंड्स आप लोगों से, तो ब्राह्मो समाज जो है ये तो बहुत ही आसानी से आप लोग लगा सकते थे, राजा राममोहन रॉय ब्राह्मो समाज के संस्थापक है। तो दो की जोड़ी जो है वो बी की जोड़ी ए के साथ में लगनी चाहिए आप लोगों की, या दो की जोड़ी ए के साथ में, ठीक है। तो दो की जोड़ी ए के साथ में यहाँ तो नहीं लगी है, यहाँ भी नहीं लगी है, ओके। उसके बाद में जो है फ्रेंड्स आर्य समाज, स्वामी दयानंद सरस्वती कहीं पे दिया है क्या? स्वामी दयानंद सरस्वती यहाँ दिया हुआ है। सी की जोड़ी जो है वो लगनी चाहिए, दोनों जगह पे लगा हुआ है। रामकृष्ण मिशन जो है फ्रेंड्स ये भी याद रखना है आप लोगों ने, स्वामी विवेकानंद जी ने इसको स्टार्ट किया था, विवेकानंद जी ने। तो आप लोगों का चार की जोड़ी बी के साथ लगनी चाहिए, चार की जोड़ी बी के साथ में एक ही जगह पे लगी हुई है बस, रामकृष्ण मिशन। तो आंसर इसका हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, Ramakrishna Mission, answer is option number D. और मैं अगर आप लोगों से प्रार्थना समाज की बात करूं फ्रेंड्स, तो प्रार्थना समाज यहाँ पर मैं आप लोगों ने ये याद रखना है कि प्रार्थना समाज के बारे में अगर आप लोगों से कभी भी पूछ लिया जाए तो एम जी रानाडे, ठीक है, यहाँ पर मैं आप लोगों का आंसर हो जाएगा। प्रार्थना समाज जो है ये महाराष्ट्र के अंदर में स्टार्ट किया गया था ब्राह्मो समाज की तर्ज पर 1848 के अंदर में, ठीक है। चलिए, इल्बर्ट बिल विवाद भारत में निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश वायसराय के काल में हुआ था? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो Lord Dalhousie, Lord Ripon, Lord Curzon, Lord Cornwallis, ये भी आंसर कर दीजिए आप लोग जल्दी जल्दी से।
इल्बर्ट बिल जो कंट्रोवर्सी हुई थी आप लोगों की, ये आपकी 1883 के अंदर में हुई थी फ्रेंड्स, और उस समय में भारत के जो वायसराय थे वो थे लॉर्ड रिपन। इल्बर्ट बिल जो कंट्रोवर्सी थी वो इस प्रकार से थी कि यूरोपियन जजेस हुआ करते थे और भारतीय जजेस हुआ करते थे। यूरोपियन जजेस को ज़्यादा अधिकार थे और भारतीय जजेस को कम अधिकार। अब इनको इक्वालिटी लाने के लिए, इनमें इक्वालिटी लाने के लिए इल्बर्ट बिल लाया गया था, लेकिन अंग्रेजों ने विरोध किया इसका, जिस कारण से इस बिल को वापस लेना पड़ा था, इल्बर्ट बिल को। तो Ilbert bill controversy Lord Ripon के समयकाल की थी, ये आप लोग याद रखोगे 1883 के अंदर में, ठीक है। काफी बार पूछा जाता है क्वेश्चन। सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र देने के बाद किसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था? ये देख सकते हो यूपी पीसीएस जीएस 2007 में पूछा गया था फ्रेंड्स क्वेश्चन, और आप लोगों की पीईटी के अंदर में भी पूछा गया बाद में। इसी वजह से जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवा रहा हूँ ये आप लोगों के लिए करना जरूरी है, ठीक है। तो बताइए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, और जल्दी जल्दी से लाइक एंड शेयर करते रहेंगे फ्रेंड्स अगर आप चाहते हो कि ऐसी बहुत सारे क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करवाता रहूँ तो। ओके, तो सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र देने के बाद में किसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था? तो आंसर आप लोगों का जो है फ्रेंड्स ये हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का, B is the correct answer. Okay, next question की तरफ में आगे बढ़ते हैं। गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? तो गांधी जी तो हमारे वाले गांधी जी, लॉर्ड इरविन जो है फ्रेंड्स ये भारत के वायसराय थे एक समय में, ठीक है, वायसराय थे, ठीक है। और गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में समझौता ये हुआ था कि भाई गांधी जी जो है वो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के अंदर में हिस्सा लेने के लिए इंग्लैंड जाएंगे, ठीक है, लंदन जाएंगे वो। तो ये हुआ था 1931 में, स्पेसिफिकली बात करूँ तो मार्च 1931 के अंदर में हुआ था। इसके बाद में एक सेशन बुलाया गया था, कांग्रेस का सेशन, इस समझौते को जो है रेटिफाई करने के लिए कांग्रेस का सेशन बुलाया गया था, ठीक है। वो सेशन बुलाया गया था आप लोगों का कराची में, कराची, कराची सेशन 1931 के अंदर में, ओके, ये याद रखेंगे आप लोग। और उसके अध्यक्ष थे वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई, ठीक है, वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है इसके अध्यक्ष थे, ये भी याद रख सकते हो आप लोग, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन दांडी मार्च में महात्मा गांधी के साथ था? ठीक है, एक अमेरिकी पत्रकार था फ्रेंड जिसने भारत गांधी जी के साथ में यात्रा की थी दांडी मार्च के समय में। और दूसरा मैं दांडी मार्च के बारे में भी आप लोगों को बताना चाहूँगा। ये जो दांडी मार्च था आप लोगों का, ये आपका स्टार्ट हुआ था फ्रेंड्स 12 मार्च को, ट्वेल्थ मार्च, ठीक है, ट्वेल्थ मार्च 1930 को ये स्टार्ट हुआ था, ओके। और गांधी जी ने 78 अपने साथ में सहयोगियों को चुना था जो उनके साथ में चले, ओके। और ये जो यात्रा थी आप लोगों की फ्रेंड्स खत्म हुई आप लोगों की जब गांधी जी ने नमक उठाया वहां पर में जाकर, ठीक है, छः, सिक्स्थ अप्रैल को, सिक्स्थ अप्रैल को दांडी पहुंचकर गांधी जी ने वो नमक उठाया था, ठीक है, वहां पर में ये यात्रा खत्म हुई। इसमें गांधी जी ने अपने साथ में कितने लोगों को लिया था? 78 लोगों को लिया था, ये भी याद रख सकते हो। ये पूरी की पूरी जो यात्रा थी फ्रेंड्स ये 240 माइल्स की थी, 240 माइल्स, जिसको अगर आप लोग किलोमीटर में कन्वर्ट करोगे तो थ्री एटी सिक्स किलोमीटर के करीब करीब आता है ये आप लोगों का। ओके, इसमें गांधी जी के साथ में जो पत्रकार थे, जो गांधी जी के साथ में चले थे, वो उनका नाम था वेब मिलर, ठीक है, ये भी याद रखना है आप लोगों ने। वेब मिलर जो है गांधी जी के साथ में थे, अमेरिकी पत्रकार थे और गांधी जी के साथ में ठहरे हुए थे और गांधी जी के साथ में इन्होंने यात्रा भी की थी, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट आप लोगों से पूछा जा सकता है। 24 दिन की जो पूरी की पूरी यात्रा थी उसमें गांधी जी के साथ कितने थे, 78 प्लस 1 79 लोग थे टोटल गांधी जी को मिला के। गांधी जी ने अपने साथ 78 लोगों को और लिया था। ओके, चलो, तो वेब मिलर थे, अमेरिकी पत्रकार थे, ये याद रखना है आप लोगों ने। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा तारा सूर्य के सबसे नजदीक है? सूर्य के अलावा जो दूसरा तारा है वो कौन सा है? पृथ्वी के, पृथ्वी के पास में, ठीक है, सूरज के बाद में कौन सा दूसरा वाला तारा है सबसे जो नजदीकी है, ये भी आप लोग बता सकते हो। तो प्रॉक्सिमा सेंटोरी जो है फ्रेंड्स, ये सूर्य के, सूर्य का सबसे निकटतम तारा है और वो भी इतना दूर है कि मान लो ये सूर्य है हमारा, ठीक है, और यहाँ पर में ये हम हैं, इसी डॉट के बराबर ही है हम, ठीक है। अगर सूरज से जाएंगे भी हम हमारे या हम लोगों से दूर भी जाएंगे हम लोग, ठीक है, तो वो तारा जो प्रॉक्सिमा सेंटोरी है इसमें जाने में 4.3 ईयर्स लग जाएंगे हमको। तो 4.3 लाइट ईयर्स दूर है ये हम लोग इसको बोल सकते हैं, 4.3 प्रकाश वर्ष दूर है, ठीक है, ये भी याद रखना है आप लोगों ने। और अगर मैं बात करूं हमारे सौर हमारे आकाश में दिखने वाला सबसे चमकीला तारा कौन सा है, तो वो सीरियस है, ठीक है। सबसे चमकीला तारा, सबसे चमकीला तारा कौन सा है, तो सबसे चमकीला तारा वो है सीरियस है। इसको डॉग स्टार भी बोला जाता है, डॉग स्टार भी इसको बोलते हैं, ये भी याद रखना आप लोग। सबसे चमकीला तारा सीरियस है आप लोगों का, ऐसे आप लोग इसको कर सकते थे, ठीक है। तो प्रॉक्सिमा सेंटोरी जो है ये सूर्य के पास का सबसे पास वाला तारा है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं जितने भी लोग देख रहे हैं जल्दी जल्दी से क्या करेंगे आप लोग, यहाँ पर मैं आप लोग सेशन को लाइक कर सकते हो यहाँ पर मैं, और जिन भी लोगों ने UP Pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग UP Pariksha चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए, what is the angle made by the axis of earth with its orbital plane. देखिए ये पृथ्वी है हमारी और पृथ्वी का ये ऑर्बिटल प्लेन है। ऑर्बिटल प्लेन का मतलब होता है जिस जिस ऑर्बिट के ऊपर में पृथ्वी सूरज का चक्कर लगा रही है, ठीक है, वो ऑर्बिट एक इमेजिनरी ऑर्बिट है। तो हमारी पृथ्वी ऐसी नहीं है, हमारी पृथ्वी थोड़ी टेढ़ी है, झुकी हुई, तो ऑर्बिटल प्लेन के साथ में उसका एंगल कितना बनता है, ठीक है, तो लगभग लगभग यहाँ पर मैं लगभग आप लोगों को याद रखना है क्योंकि लगभग एग्जैक्ट दिया नहीं है यहाँ पर मैं आप लोगों का। तो हमारी पृथ्वी जो है साढ़े ते जो है यहाँ पर मैं आप लोग, हमारी जो पृथ्वी है, ठीक है, करीब करीब जो है साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। तो यहाँ पर मैं जो बच गया है आप लोगों का साढ़े तेईस डिग्री झुक जाने के बाद में, ओके, तो वो बच जाता है साढ़े छियासठ डिग्री आपका। ये जैसे कि आप इस इमेज के अंदर में देख सकते हो, साढ़े तेईस डिग्री पृथ्वी हमारी झुकी हुई है, ऐसी झुकी झुकी सी गोल गोल घूमती है, तो साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है तो अपने ऑर्बिटल प्लेन के साथ में साढ़े छियासठ डिग्री का एंगल बनाती है, कक्षीय समतल के साथ में या कक्षीय सतह के साथ में। तो क्वेश्चन की भाषा को समझकर आप लोगों को करना है। अगर आपसे पूछा जाए कि पृथ्वी कितनी झुकी हुई है तो साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है।
ठीक है। लेकिन कक्षीय सतह के साथ में कितना एंगल बनाती है, अगर कक्षीय सतह आ जाए, देखो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों का, कक्षीय सतह आ जाए तो याद रखना है साढ़े छियासठ डिग्री, ठीक है, साढ़े छियासठ डिग्री झुकी हुई है टोटल। तो यहाँ पर मैं लगभग में दिया हुआ था, इसी वजह से आप लोगों का आंसर जो है ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलो, हवा, पानी और जलवायु की क्रिया द्वारा चट्टानों के टूटने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ठीक है, हवा से, पानी से, जलवायु की जो निरंतरता चलती रहती है, कभी पानी बरसता है, कभी ठंडी लगती है, कभी गर्मी पड़ती है, उसके कारण जो चट्टानें टूटती है उसको वेदरिंग कहते हैं आप, अपक्षर, ठीक है, अपक्षय या फिर अपक्षरण कहा जाता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। हवा, पानी, जलवायु की क्रिया द्वारा चट्टानों की टूटने की प्रक्रिया को वेदरिंग कहते हैं आप लोग। एक चीज मैं आप लोगों को यहाँ पर मैं बताना चाहता था फ्रेंड्स, ठीक है, ध्यान से समझना आप लोग। एक डिग्री का मतलब जो है यहाँ पर में होता है साठ मिनट, ठीक है, तो आधे डिग्री का मतलब कितना हो जाएगा, आधे डिग्री का मतलब हो जाएगा थर्टी मिनट। अब ये मिनट घड़ी वाला मिनट नहीं है, ये एंगल वाला मिनट है। तो यहाँ पर मैं हम इसको क्या बोल सकते हैं, इसको, ठीक है, इस पर्टिकुलर चीज को, इसको हम लोग कह सकते हैं छियासठ डिग्री, ठीक है, और आधा मिनट जो है आप लोगों का ये, इसको हम कह सकते हैं, ठीक है, आधा डिग्री जो है इसको कह सकते हैं थर्टी मिनट, ओके। तो छियासठ डिग्री थर्टी मिनट ये भी बोला जा सकता है आप लोगों को कितना झुका हुआ है करके। तो ऐसे भी आप लोग इसको कर सकते हो, क्योंकि आधे डिग्री का मतलब या जो आप लोगों का ज़ीरो पॉइंट फाइव डिग्री जो होता है उसको आप लोग थर्टी मिनट भी बोल सकते हो। फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना का निर्माण किसने करवाया था? फतेहपुर सीकरी में, फतेहपुर सीकरी जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों का आगरा के पास में एक जगह है जहां पर मैं अकबर जो है अक्सर याद रखना है आप सभी लोगों ने कि अपना समय बिताता था फतेहपुर सीकरी के अंदर में। फतेहपुर सीकरी को काफ़ी समय तक अपनी राजधानी के रूप में भी उसने इस्तेमाल किया है। तो इबादत खाना जो है अकबर ने बनवाया था, ये याद रखना है आप लोगों ने। कहाँ बनवाया था? तो फतेहपुर सीकरी के अंदर में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों का। कथक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? कथक, कथक और कथकली के अंदर में कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों ने। जो भी क्लासिकल डांस है भारत के, ठीक है, उसको आप लोगों ने याद रखना है। तो कथक, कथक जो है ये उत्तर भारत का, उत्तर प्रदेश के अंदर में रिलेटेड है। और कथक कली आ जाए आप लोगों से तो वो केरल से रिलेटेड होगा आप लोगों का। तो यहाँ पर मैं आप देख सकते हो कथक कली आ जाए अगर आप लोगों से तो ये केरल से, या मोहिनी अट्टम आ जाए, मोहिनी अट्टम तो ये केरल से है। लेकिन अगर कथक आए तो उत्तर प्रदेश से रिलेटेड हो जाएगा इसका। भरतनाट्यम भी कई बार पूछा जाता है, तमिलनाडु से रिलेटेड है, ये भी याद रखना है। और कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश से। एक और डांस है आपका, वो है सत्रिया डांस। सत्रिया डांस जो है ये आसाम से रिलेटेड है, क्लासिकल डांस है भारत का, Sattriya dance. Okay, next friends आप लोगों को बताना है कि सांख्य फिलोसॉफी किसने, किस धर्म से रिलेटेड है या किसने प्रतिपादित की थी। हमारे भारत के अंदर में जो है ना छह, छह आप लोगों की बेसिकली फिलोसॉफीज है, छह के छह फिलोसॉफीज आपको याद रखनी है। मीमांसा, वैशेषिका, योग, न्याय, वेदांत, सांख्य। तो आप लोगों को ये याद रखना है। मैंने आपको एक, जो भी पुराने बच्चे जो हमेशा देखते हैं लेक्चर उनको पता होगा कि सांख्य दर्शन के लिए एक मैंने आपको बताया था कि संख्या, ठीक है, तो कपिल देव ने बहुत सारी संख्या में विकेट लिए, ऐसे याद रखना था आप लोगों ने। तो कपिल मुनि जो है इन्होंने सांख्य दर्शन दिया है। गौतम, ऋषि गौतम थे, तो इनको आप रिलेट कर दो गौतम बुद्ध से। वैसे ये गौतम बुद्ध अलग है और ऋषि गौतम अलग है, तो आप ऐसे इमेजिन बस जोड़ने के लिए बता रहा हूँ, तो आप जोड़ सकते हो कि भाई न्याय, गौतम बुद्ध है, न्याय, न्याय करते थे सबके साथ में, तो ऐसा न्याय दर्शन इन्होंने दिया है, ठीक है। जैमिनी, ठीक है, तो ये मीमांसा दर्शन, मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक है मीमांसा। तो मम्मी और मौसी, मम्मी और मौसी जो है आप लोगों की आपको जैम खिलाती है, ऐसे याद रखोगे। पतंजलि वाला तो बहुत ही सिंपल है, योग दर्शन इन्होंने दिया था, योग दर्शन। बाकी जो है फ्रेंड्स ऋषि कनद वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। और ठीक है, वेद व्यास या बदरायन जो है ये वेदांत दर्शन के प्रतिपादक है, बदरायन, वेद व्यास जी, ठीक है। चलो ऐसे याद रख सकते थे आप लोग। बौद्ध धर्म में तीन रत्न क्या, त्रिरत्न क्या है, बौद्ध धर्म के अंदर में त्रिरत्न क्या चीज है, ये भी बता देंगे आप सभी लोग। लाइक एंड शेयर करते रहिए फ्रेंड जल्दी जल्दी से, अगर आप लोग चाहते हो कि और भी सेशंस आप लोगों के ऐसे ही हो। तो बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है? सत्य, अहिंसा, दया, प्रेम, करुणा, क्षमा, बुद्ध धम्म संघ, विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक। ये तो त्रि त्रिपिटक है ये, ये जो डी वाला ऑप्शन है ना आपका, ये त्रिपिटक है, त्रिपिटक, ठीक है, तीन बास्केट। बाकी जो है फ्रेंड तीन रत्न जो है वो है बुद्ध धम्म संघ। बुद्ध बनने की कोशिश करनी है, धर्म का पालन करना है, संघ में रहना है, तो बुद्ध धम्म संघ जो है ये तीन रत्न है, ये भी आप लोग याद रख सकते हो। बुद्ध धम्म संघ, गौतम बुद्ध ने जो बौद्ध धर्म दिया है बुद्धिज्म के अंदर में उन्होंने तीन रत्न बताया, बुद्ध धम्म और संघ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, ठीक है, बुद्ध धम्म और संघ। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? कहां से कहां तक है आप लोगों के, जहां पर में मौलिक अधिकार आप लोगों को दिए गए हैं, ठीक है, मौलिक अधिकार दिए गए हैं। तो भारत के अंदर में जो है friends part number fundamental rights की बात हो रही है, तो भारत के अंदर में पार्ट नंबर तीन है फंडामेंटल राइट, पार्ट नंबर तीन। इसके अंदर में जो है फ्रेंड्स आप लोगों को आर्टिकल नंबर बारह से लेकर पैंतीस तक का जो पार्ट है पूरा, इसमें फंडामेंटल राइट्स की बात की गई है। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चौदह से लेकर बत्तीस तक मेन आर्टिकल से आप लोगों के फंडामेंटल राइट्स के, लेकिन बारह से पैंतीस तक ये पूरा का पूरा पार्ट है। जो पार्ट नंबर तीन है वो बारह से लेकर पैंतीस तक का है पूरा टोटल। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, गुलाम का गुलाम, स्लेव ऑफ अ स्लेव ये किसको कहा जाता है? तो देखिए एक्चुअल में क्या था, मोहम्मद गोरी से ये स्टार्ट होता है, मोहम्मद गोरी, ठीक है, उसका गुलाम था यहाँ पर में कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक, इसने गुलाम वंश की स्थापना की थी। फिर इसका गुलाम था इल्तुतमिश, इल्तुतमिश, ठीक है, ये खुद एक गुलाम था, किसका? ये था गुलाम मोहम्मद घोरी का, ठीक है। और इल्तुतमिश गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक का। तो गुलाम का गुलाम किसको कहा जाता है? इल्तुतमिश को कहा जाता है, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, इल्तुतमिश को। अब गुलाम के भी गुलाम का गुलाम कौन था? तो बलबन था। बलबन जो है इल्तुतमिश का भी गुलाम था। अगर गुलाम के भी गुलाम का गुलाम बोला जाए, वैसे ऐसा बना नहीं है क्वेश्चन अभी तक, लेकिन कभी बन जाए गुलाम के भी गुलाम का गुलाम कौन था, तो बलबन था, ठीक है। तो इल्तुतमिश जो है फ्रेंड्स, ये याद रखना है आप लोगों ने, कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था, ठीक है। चलिए, गुलाम वंश के अंदर में लॉर्ड डलहौजी की विलय की नीति का प्रथम शिकार निम्नलिखित में से कौन बना था? विलय की नीति या हड़प की नीति कहा जाता है लॉर्ड डलहौजी की, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जिसको कहते हो आप लोग। तो लॉर्ड डलहौजी ने क्या किया था फ्रेंड्स, काफ़ी सारे राज्यों को अपने राज्य के अंदर में मिला लिया था। तो लॉर्ड डलहौजी ने काफ़ी सारे राज्यों को मिला लिया था, तो उनमें से सबसे पहला जो है फ्रेंड जो बना था वो था सातारा, ठीक है। 1848 के अंदर में सातारा को कब्जे में ले लिया था। ये जो हड़प की नीति थी, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स थी, उसके अंदर में बेसिकली ये बोला गया था कि भाई अगर मान लीजिए कि कोई राजा है, ठीक है, उसका खुद का पर्सनल प्राइवेट बेटा नहीं है, ठीक है, सन नहीं है उसका खुद का, तो वो गोद लिए हुए बच्चे को अपना अधिक अपना राज्य नहीं दे सकता, बेटा होना चाहिए वो भी खुद का। तो सातारा राज्य को उसने हड़प लिया था। यहाँ पर में जैतपुर, संभलपुर जो था आप लोगों का जो है उसको यहाँ पर में उसने हड़प लिया था, ठीक है। छत्तीसगढ़ का, आज के छत्तीसगढ़ के इलाके के अंदर में फोर्टीन एटीन फोर्टी नाइन के अंदर में, ठीक है, झांसी को हड़प लिया था 1853 के अंदर में, नागपुर को हड़प लिया था 1854 के अंदर में। तो इस तरीके से अलग अलग राज्यों को उसने हड़प लिया था लॉर्ड डलहौजी ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। आप लोगों को बताना है मुगल सम्राट जहांगीर ने निम्न में से किसे इंग्लिश खान की उपाधि दी थी? तो इंग्लिश खान की उपाधि किसको दी थी उसने? अल्बुकर्क को, ठीक है, फ्रांसिस्को डी अल्मेडा को, विलियम हॉकिंस को या हेनरी द नेविगेटर को? तो आंसर जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों का हो जाएगा विलियम हॉकिंस। एक्चुअल में विलियम हॉकिंस जो है ये 1608 में हेक्टर नाम के जहाज से भारत आया था। हेक्टर नाम का एक जहाज था, उससे भारत आया था, ओके, और सूरत में लैंड किया। ये गया जहांगीर के दरबार में अधिकार मांगने के लिए। बहुत अच्छी तुर्की और फारसी भाषा बोलता था, तुर्की और फारसी भाषा बहुत अच्छी बोलता था ये। इसी वजह से फ्रेंड्स विलियम हॉकिंस को जो मुगल एम्पायर था जहांगीर, उसने इंग्लिश खान की उपाधि दी थी और साथ ही साथ 400 जात का मनसबदार भी बना दिया था। 400 जात का मनसबदार, मनसबदार बना दिया था उसको, मनसबदार बना दिया था उसको, 400 जात का एक सिंबॉलिक तौर पर मनसबदार बना दिया था उसको। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। निम्न में से किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार एक महिला को अध्यक्ष चुना था? ठीक है, तो बताइए यहाँ पर में कौन सा वाला अधिवेशन था जिसके अंदर में पहली बार कोई एक महिला अध्यक्ष बनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली बार किसी महिला का अध्यक्ष बनना वो हुआ था कलकत्ता सेशन के अंदर में। एक्चुअली में एनी बेजेंट थी वो, एनी बेजेंट जो पहली बार अध्यक्ष बनी थी, महिला थी ये और अध्यक्ष बनी थी। लेकिन पहली भारतीय महिला अगर बोला जाए आप लोगों से तो वो बनी थी 1925 के अंदर में कानपुर अधिवेशन में, सरोजनी नायडू, ठीक है। तो पहली महिला जो बनी थी वो बनी थी कलकत्ता सेशन 1917 में, ठीक है, एनी बेसेंट, ये याद रख सकते थे आप सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। कांसा या ब्रॉन्ज जो है वो किसका एलॉय है? कॉपर और टिन का, कॉपर सिल्वर का, कॉपर जिंक का, कॉपर या लीड का? तो ये भी बता दीजिए जल्दी जल्दी से। जो कॉपर है आप लोगों का, हेक्टर वाला क्वेश्चन पूछा था केबीसी के अंदर में, बिल्कुल। तो कांसा या ब्रॉन्ज जो है, ठीक है, आप लोग जो है फ्रेंड्स ब्रॉन्ज तो बता ही रहे हो, ब्रॉन्ज आप बताओगे ही, ठीक है, साथ ही साथ में ब्रास का भी बता देना, पीतल का, ब्रास या जिसको पीतल बोलते हो आप लोग, ये भी एक मिश्र धातु ही है। ब्रॉन्ज या कांसा जो है आप लोगों का ये कॉपर और टिन से मिलकर बनता है, तो ये आप लोगों का आंसर हो जाएगा कॉपर और टिन। लेकिन अगर मान लीजिए आप लोगों को बोला जाए कि ब्रास किससे मिलकर बनता है, तो ये बनता है कॉपर और जिंक से मिलकर आपका, ठीक है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है, ब्रास कॉपर और जिंक से। तो अभी फिलहाल के लिए यहाँ पर मैं कांसा वाला जो है वो तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर होगा, लेकिन अगर ब्रास या पीतल आप लोगों से पूछ लिया जाए तो ये आप लोग आंसर लगा सकते थे, ठीक है। चलो, फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दारुल शफा क्या था? शफा या शिफा भी बोलते हैं इसको, दारुल शिफा भी बोला जाता है, दारुल शफा भी बोला जाता है। ये एक दानशाला थी, खैराती अस्पताल था, पुस्तकालय था या अतिथि गृह था। तो दारुल शिफा, देखिए शिफा बेसिकली होता ही है फ्रेंड्स स्वास्थ्य में सुधार होना, ठीक है, उसका मतलब ही होता है शिफा। तो एक खैराती या फ्री हॉस्पिटल हुआ करता था ये, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा दारुल शिफा जो बनाया गया था, ठीक है, खैराती अस्पताल था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। चलिए, तो आंसर आप लोगों का होगा ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरह से जो है फ्रेंड्स हम लोगों ने यहाँ पर मैं हमारा आज का जो सेशन है उसको कंडक्ट किया है। मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं यहाँ पर मैं इस सेशन को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। जितना ज़्यादा आप लोग लाइक एंड शेयर करोगे उतना ही ज़्यादा जो है फ्रेंड्स आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा जो है सेशंस लिए जा सकते हैं, उतने ज़्यादा आप लोगों के लिए और किया जा सकता है, ठीक है। UP Pariksha चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Teaching pariksha चैनल के Teaching pariksha ऐप जो है उसके ऊपर में आप लोगों को इसकी पीडीएफ और इसकी टेस्ट मिल जाएंगी, तो वो भी आप लोग ले सकते हो, जिससे कि आप लोगों की काफ़ी अच्छी खासी रिविजन हो जाएंगी। तो Teaching pariksha ऐप के ऊपर में जितने भी मैंने सेशंस लिए हैं उसको आपको मिल जाएगा। UP Pariksha का जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको आप ज्वाइन कर सकते हो फ्रेंड्स। UP Pariksha सिंपल से सिंपल से आपको करना क्या है, UP Pariksha सर्च करना है आप लोगों ने, यूपी, ठीक है, परीक्षा, ठीक है, बाय टीपी, ऐसा भी सर्च कर सकते हो कंटिन्यूएशन में, UP Pariksha बाय टीपी ऐसे सर्च करोगे आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। बाकी मिलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you very much, take care and bye, God bless you all, thank you friends, bye.